पैदा हुई। अब मैंने जो इससे पहले पूरा जिक्र किया कि allah के वजूद के ताल्लुक से इतना ज़्यादा लंबे चौड़े तेरह चौदह चैप्टर हमारे हुए। असल बात तो ये है कि पहले ज़माने में, आज से पहले, आज से समझो चार सौ पाँच सौ साल पहले या उससे पहले एंटिक्विटी में पूरे हज़ारों साल तक allah के वजूद के बारे में कोई शक शुबहात लोगों के दिलों में नहीं थे। allah के वजूद के बारे में सब कंफर्म थे, यानी समझे जैसी बात थी, मालूम है सब कुछ, ऐसा ये नोन फैक्ट था कि जब जो इंसान पैदा होता था, जो कौम है, जो लोग हैं, जिस जिन मुल्कों में है, allah के वजूद के बारे में बस वो नोन मामला रहता था कि बस है, उसके बारे में शकूक शुबात नहीं थे। जिन लोगों को भी शकूक शुबात allah के ताल्लुक से उस ज़माने में आते थे पहले ज़माने में, और वो उसका इजहार करते थे लोगों के सामने, उनको कम अक़ल बेवकूफ़ समझा जाता था और आ, आ, क्या बोलेंगे, बहके हुए समझा जाता था और दीवाने समझा जाता था। जो लोग ऐसी शक ज़ाहिर करते थे कि allah का वजूद है या नहीं है, तो उस ज़माने में allah के वजूद के बारे में किसी को कोई शक शुबा नहीं था। पहले ज़माने में allah का वजूद माना हुआ अंडरस्टूड चीज़ थी, बस अंडरस्टूड था कि है। और आज के ज़माने में, मगर आज के जदीद दौर में साइंस से और जदीद मालूमात से, मंतक से लोगों के दिमाग खुलने की वजह से लोगों के दिलों में शकूक शुबहात पैदा हो रहे हैं और कुफ्र इल्हाद जिसको अथीज़म बोल रहा है वो बोलते हैं, वो फैलता जाता। इसीलिए मैंने इतना ज़्यादा चौदह चैप्टर लगाए, पंद्रह चैप्टर लगाए उसके अंदर। आज बस हम इंशाअल्लाह शुरू करेंगे। इसलिए एक, एक बात याद आ गई कि allah के वजूद के बारे में पहले ज़माने में कोई शकूक शुबहात किसके दिल में नहीं थी, इसलिए वो अंडरस्टूड बात थी कि है। उस ज़माने में शकूक शुबहात कोई दिल ज़बान पे लाता नहीं था और हर एक ये समझता था, जिस आदमी के दिल में भी अगर कभी शक को शुबा पैदा हो जाता था allah के वजूद के ताल्लुक से, तो वो खुद अपने आप में अपने दिल में समझता था कि शायद मेरा दिमाग ख़राब है। ऐसा समझता था वो कि जैसा मैं कोई गलत, आज के ज़माने में हम कोई गलत बात बोल दें या कुछ के कुछ सोच लें तो हमको खुद अंदाज़ा होता है कि गलत तो नहीं है, हमारा दिमाग तो नहीं बह गया, बेवकूफ़ी की बात तो नहीं कर रहा। ऐसा उस ज़माने में लोग दिल में समझते थे, अगर उनके दिल में शक भी पैदा हो जाए allah नहीं, इसलिए उस ज़माने में बात अंडरस्टूड थी, पहले ज़माने में अंडरस्टूड थी। यही वजह है कि Gautam Budh से जब पूछा गया, ऐसा लिखा हुआ है किताबों में कि उनसे पूछा गया allah के वजूद के ताल्लुक से, किसी ने उनसे सवाल किया कि allah है या नहीं है, तो ये लिखा हुआ है किताबों में कि वो खामोश है, उन्होंने जवाब नहीं दिया। इसकी वजह यही है कि उस ज़माने में अंडरस्टूड था कि allah है, और उस ज़माने में ऐसे बेवकूफ़ी के सवालात करने वालों को कोई जवाब नहीं दे दे सकते थे, नहीं दिया जाता था, बल्कि उनकी खामोशी Gautam Budh की तो ये दिखाती है कि मैं इतना पूरा ज़िंदगी अपनी बादशाहत और ये छोड़ के जंगल में आके बैठ गया और क्या बोलेंगे सन्यासी बन गया, ये क्या बेवकूफ़ी है कि allah allah नहीं है और मैं आके बैठ गया। ये उनकी उनकी खामोशी ज़ाहिर करती है। तो Gautam Budh ने जो जवाब नहीं दिया उसकी वजह भी यही है कि allah अंडरस्टूड था, Khuda का वजूद अंडरस्टूड है, ऐसे में ऐसी बेवकूफ़ी के सवाल करने का वो जवाब नहीं था, यही था। दूसरी बात ये, चले हमारे।